क्या कर रही हो?
भुंजिया बना रहे हैं भिंडी का। क्या हुआ?
cake खाना है चॉकलेट cake.
हम्म?
Chocolate cake.
क्यों?
मन किया नहीं अब हम cake खाएँगे ही खाएँगे।
अभी।
हाँ अभी। आधा घंटा में वो ही बेंटो cake. अब आप बना के दो हमको चाहिए।
अच्छा। तो चलिए बनाते हैं cake. तो चलिए cake banana स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों के कारण मैं क्या करती हूँ ना कभी कभी cake को बेक करके मैं क्लीन रैप में उसे रैप करके फ्रिज में रख देती हूँ। कभी पता नहीं कब उनका मूड हो जाए, कब डिमांड करे कि नहीं, मुझे cake खाना है मतलब खाना है। तो ऐसा सिचुएशन कभी हो जाता है। तो चलिए यहाँ पे cake को मैंने क्या किया है, तीन स्लाइसेस में कट कर लिया। अब बहुत बड़ा साइज़ नहीं बनाती हूँ मैं घर के लिए, छोटा साइज़ ही बनाती हूँ ताकि एक बार में वो बने और बच्चे खा के ख़त्म कर दें। तो चलिए यहाँ पे सबसे पहले मैं सोची थी कि टॉप वाले पार्ट को ऊपर में ही रखूँगी तो यहाँ सबसे बॉटम वाले पार्ट को मैंने ले लिया है। अब उस पर मैं क्या कर रही हूँ इस बार ना, सारे क्रीम को मैंने कुपी में फिल कर लिया, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। और उसके बाद यहाँ पे क्रीम को अप्लाई किया और साथ ही साथ मैंने यहाँ पे क्या किया कि जो चॉकलेट गनाश है उसको डाल दिया है और वन बाई वन करके सारे पार्ट को मैं यहाँ पे अरेंज कर रही हूँ। और हाँ यहाँ पे एक गलती हो गया मेरे से कि फ़र्स्ट वाले पार्ट में ना चोको चिप डालना मैं भूल गई थी। तो सारे पार्ट को इसी तरह से हमने अरेंज कर लिया है और हर पार्ट को मैंने थोड़ा सा ज़्यादा सोक नहीं किया है, शुगर सिरप से थोड़ा सा सोक किया क्योंकि cake यहाँ पे हमारा काफ़ी ज़्यादा मोस्ट था। और जब कुपी में हम लोग क्रीम भरते हैं ना तो इससे हमारा जो आइसिंग करना होता है, डेकोरेशन करना cake का बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। तो यहाँ पे cake को फिनिशिंग देने के लिए कोई मैं बड़ा सा स्पेचुला इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, जैसे आमतौर पर cake के लिए हम लोग करते हैं। तो यहाँ पे छोटा जो नाइफ़ है ना मेरा, वो जैम वाला नाइफ़, उससे मैं सेट कर रही थी। और साथ ही साथ एक कार्ड ले लिया छोटा सा, आप प्लेइंग कार्ड वगैरह ले सकते हो, उसके सहायता से आसानी से आप यहाँ पे cake को शेप दे सकते हो, क्योंकि cake यहाँ पे बहुत बड़ा नहीं है। और आप देख रहे हो मिनटों में यहाँ पे जो हमारा cake है वो सेट हो जाता है, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। और घर के लिए बना रही हूँ तो ज़्यादा करके क्रीम मैं इस पर अप्लाई नहीं कर रही हूँ, बहुत थोड़ा सा मात्रा में अप्लाई कर रही हूँ और कलर भी ज़्यादा अप्लाई नहीं कर रही हूँ। देख रहे होंगे दो से तीन ड्रॉप है, उसी को मैंने यहाँ पे सेट करने के लिए कोशिश करी है। पहले सोचा कि कोई और डिज़ाइन डाल दो, लेकिन लास्ट में फिर मेरा ब्रश वाला ही आइडिया काम आया, जो कि मैं अक्सर करती हूँ, जैसा कि आप वीडियो में देखते हैं। ये ब्रश वाला जो आइडिया होती है ना, ये मुझे खास करके बहुत पसंद है और बाकी के कस्टमर डिमांड भी होता है कि आप ऐसा ही कुछ कर दीजिएगा। और सच मानो तो मेरे कस्टमर मुझसे ज़्यादा डिमांड करते ही नहीं, मैं जो उनको देती हूँ उनको बहुत ज़्यादा पसंद आ जाता है। बोलते हैं आपका क्रिएटिविटी अच्छा है, अब जैसा भी दो सच चलेगा। तो ये तो मैं घर के लिए बना रही थी, तो सोचा कुछ अलग ट्राई करूँ, लेकिन लास्ट टाइम में ऐसा कुछ हो नहीं पाया।
तो यहाँ पे मैं नोजल की सहायता से छोटा छोटा सा फ्लावर बना रही हूँ, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। और घर के लिए तो कुछ ज़्यादा कलर भी नहीं डाला है, बहुत मैट सा कलर इस्तेमाल किया है यहाँ पे आप देख सकते हो। शेडिंग बहुत लाइट ही है और सोचा कि चलो इसमें एक और दूसरा कलर ऐड कर दो। तो यहाँ पे मैं इस कॉपी के सहायता, इस नोजल के सहायता से मैं यहाँ पे वाइट कलर इस्तेमाल कर रही हूँ, कहीं कहीं ड्रॉप डाल रही हूँ ताकि लुक जो है ना वो थोड़ा सा उभर के आए और अच्छा लगे, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। तो यहाँ पे जो हमारा डिज़ाइन है वो लगभग लगभग कंप्लीट हो गया है। और इस टाइम पे इसमें मैं क्या करूँगी, थोड़ा सा हमारा जो डस्ट है ना सिल्वर कलर का, उसको मैं स्प्रे कर दूँगी ताकि जो cake का कलर है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चढ़ के आए और थोड़ा सा ना वो ग्लोई लगे, चमकीला सा cake दिखे तो वो बहुत प्यारा प्यारा सा लगने लगता है cake. तो आप देख सकते हो इस जगह पे cake जो है बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है, शाइनी लग रहा है। जब ग्लिटर हम लोग डस्ट इस पर स्प्रे कर देते हैं ना, उसके वजह से cake का जो लुक है ना बहुत ज़्यादा ही उभर जाता है, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। तो आपको एक एक डिज़ाइन कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। उम्मीद करती हूँ कि आपको हमारा एक एक डिज़ाइन पसंद आया होगा। अगर वीडियो हमारी आपको पसंद आती है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तब तक के लिए टेक केयर, बाय, जय माता दी।
खोलो तो।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट ब्लॉग में, नेक्स्ट रेसिपी के साथ।
खोलो।
तब तक एंजॉय कीजिए, बाय बाय।